जहिन दोस्तो ओल इंडिया बार के तरफ से जो है कई सारे संसोधन जो है हाली में किये गए थे जिसके बज़ा से जो आपके अलग-अलग स्टेट बार काउंसिल है उन्होंने अपना न्यू इंड्रॉल्मेंट जो है रोका हुआ था आपको याद होगा बार काउंसिल के अंदर जो फी को लेकर जो है काफी जादा जो है वो मामला चला था जिसमें अलग-अलग स्टेट जो है अलग-अलग फी लगा रहे थे तो यह सारे मामले थे जिसमें सभी स्टेट जो है सभी स्टेट की बार काउंसिल जो है अपना-पना जो है decision ले रहे थे इसी के साथ यूपी ने जो है अपना फिर से registration चालू कर दिया है और फिलहाल जो है एक आपके लिए सबसे बड़ा जो news यह है कि जो आपका update है कि आपने जो अगर आपको माली यूपी में अगर आप registration करवाते हैं उत्तरप्रदेश में registration करवाने के लिए आपके कुछ नियम है जिसमें एक सबसे महत्तपूर है कि इंटर्व्यू जैसे अगर इंटर्व्यू आपको देने जाना होगा यानि कि जब आप registration करवाएंगे यानि कि registration के लिए enrollment के लिए जब आप form भरेंगे इसके बाद जब आपको एक बार बुलाया जाएगा और आप क्या आपको निर्देश का पालन करना है क्या है नोटिफिकेशन में आज जो है हम लोग देखने वाले हैं इसमें समझने वाले हैं तो बार काउंसल आफ जो उत्तरपदेश की website पर आप जाएंगे तो website पर जाने के बाद आपको प्रिंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्ल नोटिफिकेशन आपको मैं मिल जाएगा ठीक है तो देखे सक्षतकार जो इंटर्व्यू है बेसिकली जो है इंटर्व्यू जो है वो यूपी में आप जो लिया जाएगा इन्रॉल्मेंट अगर आप करवाते हैं तो तो इसमें कुछ नियम रखेगा है वही नियम मैं आप आपको बता रहा हूं जैसे इसमें पहले जो पॉइंट कहा गया है प्रदेश भर के जो अभियारती का सक्षतकार जो है वो जोन वाइज किया जाएगा यानि की जितने भी जिलें हैं यूपी के अंदर उन जिलों को जो है जोनों में बात दिया गया है और वो सारे जोन के बारे मैं आपको बताऊंगा ठीक है तो प्रतेक जोन में जो है गठित हुआ है और उसमें तीन लोग की कमिटी बनाई गई है जो की इंटर्व्यू लेंगे और इसके साथ जो अभ्यारती प्रति अभारी के साथ रहेंगे यानि कि जो विक्ति जो भी अभ्यारती होंगे वह प्रतेक जो है इस बात का विशेश तोर पर ध्यान रखा जाए कि अभ्यारती को सक्षतकार हे तुछ से डेड़ सो किलोमेटर की दूरी तैयना करना पड़े आपका अगर मान लिजे गाजियाबद आपका जिला है आपका होम डिस्ट्रिक गाजियाबाद है तो आपका जो ह सक्षतकार जो है 10 वैसे लेकर सुबह 10 वैसे पांच वैसे तक साम तक जो होगी दो पहर एक से दो तक बिच में लंच होगा इसके साथ जो पॉइंट कहीं गई है कि सक्षतकार में उपस्थित होने वाले अभ्यारती जो है अपने समस्त सक्षणिक जितने भी डॉकुमेंट आपको लेके जाना है सब का ओरिजनल कोपी लेके जाना है अगर आपके पास डिगरी नहीं है तो प्रोविजनल डिगरी लेके जाना है और इसके साथ आपको जो है जो है लेकर दोनों साथ में आपको उपस्तित होना है इसके साथ पांचवा पॉइंट यह कहा गया नोटि जो है वह सक्षदकार के लिए उपस्थित होते समय तफेद टी सट काली पैंट यानि कि आप पूरी तरीके से एक वकील के वेस भूसा में जाएंगे और प्रपर जो है उचित परिधान के साथ जो है अपने आपको टाइव अगरा लगा कर जो है उपस्थित होंगे यानि कि कर सकते हैं यहां पर काली सट और पैंट की बात की गई है ठीक है तो ठीक है इसके साथ आप देखेंगे अगला जो पॉइंट यह है कि चुकि प्रयाग राज में चुकि आपको पता होगा यूपी का जो बार कांसिल आफ जो उत्तर प्रदेश उसका हेड आफिस जो है प्र प्रयाग राज में ही उपस्थित रहेंगे बाकी की जो तीन-तीन लोग की जो कमिटी बनाई गई है हर एक जोन में वो लोग जो है इसको करेंगे साथवा पॉइंट यह कहा गया है कि जो सची हुए वह बार कांसिल आफ उत्तर प्रदेश को निर्देशित किया जाए कि सक्षतकार को सुचारी रूप से संपर कराने के लिए प्रतेयक जोन में एक लिपी के और एक जो है चतुर्त सेरी करमचारी के डूटी लगाई जाए जो सक्षतकार वाले दिन प्रतत 10 बये से साम तक स्थल पर पहुंच कर सारी सूधा का इस तरीके सारी सूधा भी जो है आपको उपलब्द कराई जाए पुरापर इस पर मैं एक अलग से वीडियो पी ले क्या हूंगा कि इस तरीके से इसमें हो रहा है तकि आपको डरने की जोरत नहीं है कि बहुत बड़ा इंटर्वी होगा कैसे इंड्रॉल्मेंट होगा यह सोचने की नहीं है इसके बारे में आपको और डिटेल में आपको बताऊंगा फिलहाल नोटिफिकेशन को समझ लीजे ताकि आपको जो यह जानकारी हो जाए कि आपको यह सब चीज का ध नहीं है तो वैसे लोग जो कि इनके पास नहीं है लेकिन डिग्री उन्होंने किसी ऐसे ले लिया है जहां पैसा दे के ले लिया या आप कहा सकते हैं किसी अलग तरीके से ले लिया तो इसके वजह से जो है वकालत का पैसा जो है वह कहीं खत्रे में आ रहा है इसको ध्यान म आपके और हमारे फायदे के लिए ही है ठीक है यह जो समीटी उसको ऐसा लगता है कि जो व्यक्ति रहा है इसको उत्रीन नहीं किया जाय आनि कि आतना समर्थ नहीं है ऐसे अब रह domestic को निर्देशित किया क्या कि अगली बार फिर सवीब futures 3 महिन कर त्यौमीन से अगली बार फिर से तयारी करके आयं जлись पिल्कुल ही नहीं है तो ऐसे अभियार्थि को जो है तीन मेने का समय दिया जाएगा ठीकि वापस आने के लिए जिन अभियार्थियों के विरुद गंभीर अपराद हों यह सबसे इंपोर्टेंट है याद रखिएगा कि जिनके ऊपर जो है कोई अपराद का जो केस चल रहा से इस बात का प्रमार देना होगा प्रपर उनको डॉक्मेंट देना होगा और ऐसे अभियार्थियों का वाद लंबित रहने तक पंजीकरन नहीं किया जाएगा यह सबसे इंपोर्टेंट चीज यहां पर है मेंशन किया गया है कि अगर आप वकील बनना चाहते तो यह ध्य किया जाएगा यानि कि तब तक नहीं किया जाएगा जब तक आपको जो है क्लीन चिट ना मिल जाए कोड के तरफ से या जो भी आपके उपर मामला चल रहा हो ठीक है तो यह सारे जो है नौ पॉइंट है जो कि आपको जर्षाएगा है जो कि महतुपूर्ण हो जाते हैं आप देख रहेएं यूपी का यह पूरा नक्षा अब इसमें बटा हुआ है आप जों को जो है बार बार करके देख लेते हैं एक जान धा Hum अब देखिए मेरट की मिरट में गात्याबद में जाएंगी जिवी नगर वो होगी हापूड है मुझधरनगकर बागपत है मं उसरे जो और दस जो ऑग के पास वालिगर है इटा है फिरोजाबाद हाथ रस मैनपुरी मतुरा कास गंज यह सारा जो जिले हैं यह साभी जगा के लोग जो है वह आगरा में जाएंगे ठीक है आगरा में उनको बुलाए जाएगा ठीक है तीन लोग कमीटी का भी नाम यहां पर दिया गया था इस तरह तीन-त प्रियाग राज में इंटर्व्य होगा इसमें आपका जो यह 12 डिस्टिक है आपके है भदोई है चंदावली है आप अयोध्या देख सकते हैं जानपूर है और कुषामबी है मिर्जापूर परताब गर्डवारस सोन्भद्र और सुल्तानपूर चित्रकूट यह जितने 12 जिलें यह सारे जिले के जो भी लोग होंगे उनका प्रयाग राज में पड़ेगा ठीक इंटर्व्यू ठीक है अगला जो जो नहीं वह पांचवा है लखनव में पड़ेगा लखनव में किसका पड़ेगा अमेठी है बाराइच भलरांपूर यह बाराबंकि है अर्दोई है लखिम पूर्खिरी है गोंडा है सीतापूर राय बरिली है और सनवर्ष्ती यह सारे जो जिले हैं यह सभी जिले का जो है आपका लखनव में पड़ेगा ठीक है इसके बाद जो दुसरा दिखेंगे आप तो बरेली के अंदर जो है कौन से पड़ेंगे निके बरेली में आप सामबल भाव भाय। है। साहाजनपूर है। मुरादाबाद है। इसके बाद मुराधाबाद है। भिज नौर गंदर ॣेरा आपका पढ़ेगल और सातवा नंबर में गोरखपूर इसके dal है। सांत कबीर नगर, सिधार्ट नगर, देवरिया, आजमगर, बलिया, गाजीपूर, यह सारा जो है वो गोरखपूर में पढ़ेगा इनका, ठीक है, इंटर्वियो, और आठवा है जहासी, जहासी में आपका ललितपूर आ जाएगा, और जलाउन हो गया, महोबा हो गया, बंद आप अगर फर्म भरेंगे, तो फर्म भरने के बाद आपको एक डेट मिलेगा, और उस डेट पर आपको अपने जोन में जाना है, और वहाँ पर अपने कागजात लेके पहुंच जाना है, अपने अच्छे आचरन के साथ, यानि कि आप अपने प्रापर जो है, जो है, आप आपका रेश्टेशन किया जाएगा, ठीक है, तो आशा करता हूं कि जानकारी आपको पसंद आई होगी, और अगर आपको ये नोटिफिकेशन और इससे संबंधी जो जानकारी आपको चाहिए, तो मेरे साथ टेलिग्राम चैनल पर जुड़ी आई है, चंदन सर टेस्ट ब तब तक के लिए, जय हिंज, जय भारत!